जोदपूर से बड़ी तादात में सीएम अशोग गहलोत के समर्था कि हाँ पर पहुँचे और उसी के चलते जन टीवी के न्यूस कोडिनेटर योगिन शर्मा की ये रिपोर्ट देखे अशोग गहलोत ने मुख्यमंत्री के रूपे तीसरी बार शपत ली है दो बार राजवान वे और तीसरी बार खुबसुरत अलभर टॉल के आगे हमारे साथ इस वक्त जोदपूर के कुछ कारे करता और विधायक हैं उनसे बात करेंगे कितना उत्सा है अशोग जी तीसरी बार मुख्यमंत्री बने है बहुत उत्सा है कारे करता हैं जो चाहते थे कि एक सरल व्यक्तित वो मुख्यमंत्री बने जो गांधिवादी नहता है जन नायक है वो आज पुना तीसरी बार मुख्यमंत्री बने जोद्पूर के पूरे राज़स्तान हिंदुस्तान में बहुत उत्सा है और कारे करता हूँ और आम जन के लिए, किसानों के लिए, महिलाओं के लिए और युवाओं के लिए जो उन्होंने पिछले बार में भी उन्होंने जो रास्ते खोले थे और इस बार पुना हमें पूरा विश्वास है कि हर वर्ग के रास्ते खुलेंगे विकास के रास्ते खुलेंगे और चरम सिमा पर राजस्तान का विकास होगा ये बात पहले दिन से ही कही जा रही है कि मुख्यमा अशोग गहलोत को लेकर के लोगों में उत्सा है लेकिन चुनोतिया भी बहुत हैं जैसे कहा कि महिला हो चाए किसान हो चाए युवा हो हर वरक को उम्मीद है मैं हेमलता चौधरी जोधपूर से चुनोतिया बहुत हैं अशोग जी के सामने चुनोतिया हैं लेकिन वह हम पूरी करेंगे हम मतलब मैं जो गाओं को स्मार्ट बनाने के लिए निकली हूँ और ग्रामिन कौशल विकास युजना को लेके हम लोग चलेंगे और एके गाओं को पकड़ेंगे स्मार्ट करेंगे तो अशोग जी अपने आप उपर उठेंगे और हमारी गॉर्मेंट वापस आएगी वो अभी सेंटरल में अज इससे जादा खुशी का महौल कभी हुआ ना होगा आज हमारे अशोग गेलो जी और सचिन पाइलिट जी ने जो शपत ग्रेंड किये उस मोगे पर आप खुद देख सकते हैं कि ये आज हमारी जीत कैसी हुई है और आने वाले विदान सबाचुनाओं के अंदर हमारी जीत पक्की है और डेफिनेल पक्की है परोसा था कि अशोग जी मुख्यमंत्री बनेंगे पूरा वरोसा था अपनको क्योंकि हर यूवा के हर इंसान के दिल में चाय हुए है तो चलिए ये लोग जोदपूर से आएवे हैं और जोदपूर के अशोग गलत रहने वाले हैं मिशित रूप से हर जोदपूर के चेहरे पर इस वक्त खुशी की लहर देख सकते हैं जब उनका नेता तीसरी बार सपत ले रहा है ये पहला आउसर है जब कॉंग्रेस ने राजबहुन के बाहर जाकर के सबद गहन समारों का आईजन किया कैमरा परसन गिर्राज के साथ योगेंद शर्मा जाएवे है